नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस रोजगार समाचार में। United India insurance assistant द्वारा भर्ती निकाली गई है। यह भर्ती देश के अलग अलग राज्यों में Assistant के पदों पर की जाएंगी। यह भर्ती कुल 300 पदों पर होनी है, जिनमें अनारक्षित पदों की संख्या एक सौ उनसठ है। वहीं एससी उम्मीदवारों के लिए 30 पद, एसटी उम्मीदवारों के लिए 26 पद और ओबीसी उम्मीदवारों के लिए 55 पद आरक्षित किए गए हैं। इसके अलावा ईडब्ल्यूएस वर्ग के लिए 30 पदों को आरक्षित किया गया है, जिनमें सबसे अधिक तमिलनाडु, उसके बाद कर्नाटक और फिर केरल है, जहां पदों की संख्या क्रमशः अठहत्तर, बत्तीस और 30 है। आवेदन करने की अंतिम तारीख 6 जनवरी 2024 है। भर्ती के लिए इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इसके आधिकारिक वेबसाइट uiic.co.in है। आवेदन लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। चलिए अब बात करते हैं इसके आवेदन शुल्क के बारे में। तो उम्मीदवारों को इसके लिए हजार रुपये आवेदन शुल्क के रूप में देने होंगे। हालांकि जो उम्मीदवार अपना संबंध एस सी एस टी वर्ग से रखते हैं या दिव्यांग हैं तो उन्हें इस आवेदन के लिए महज दो सौ पचास रुपये ही देने होंगे। उम्मीदवार आवेदन शुल्क भुगतान debit card, credit card, internet banking, I M P S, cash या मोबाइल वॉलेट के माध्यम से भी कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं उम्मीदवारों की योग्यता की। तो इसके लिए उम्मीदवारों की शैक्षणिक योग्यता किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी विषय में ग्रेजुएशन होना अनिवार्य है। इसके अलावा उम्मीदवारों को पढ़ने लिखने और जिस राज्य में भर्ती होनी है वहां के स्थानीय भाषा आनी चाहिए। यदि उम्मीदवारों के उम्र सीमा की बात करें तो उनकी न्यूनतम उम्र 21 वर्ष और अधिकतम उम्र 30 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। उम्र समय सीमा 30 सितंबर 2023 के आधार पर होगा। अधिसूचना के अनुसार उम्मीदवारों का जन्म 30 सितंबर 2002 के बाद ना हुआ हो और ना ही 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे से पहले हुआ हो। चलिए अब बात करते हैं उम्मीदवारों के चयन प्रक्रिया के बारे में। तो सबसे पहले उम्मीदवारों की यह परीक्षा ऑनलाइन देनी होगी। उसके बाद उम्मीदवारों को एक रीजनल लैंग्वेज टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। फिर इस परीक्षा में जो उम्मीदवार सफल होंगे उन्हें फाइनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। बता दें कि परीक्षा कुल 250 अंकों की होनी है। परीक्षा में कुल 200 सवाल रहेंगे, जिनमें रीजनिंग से 50 नंबर के 40 प्रश्न होंगे। वहीं हिंदी में 50 नंबर के 40 सवाल पूछे जाएंगे। न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए 50 नंबर के 40 सवाल रहेंगे। जनरल नॉलेज में 50 नंबर के 40 सवाल रहेंगे। अंत में कंप्यूटर से भी 50 नंबर के 40 सवाल पूछे जाएंगे। चलिए अब आखिरी में हम बात करते हैं आवेदन प्रक्रिया के बारे में। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि उम्मीदवार आवेदन करने से पहले इसके अधिसूचना को एक बार अच्छे से पढ़ लें। अधिसूचना लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। उसके बाद उसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं। इसका लिंक भी हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप चाहे तो यहाँ से भी डायरेक्ट जा सकते हैं। उसके बाद यहाँ के recruitment सेक्शन पर जाकर अप्लाई ऑप्शन को पर क्लिक करें। आगे जाकर खुद को रजिस्टर्ड करें। यहाँ मांगे गए सभी डिटेल्स जैसे नाम, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को भर लें। रजिस्ट्रेशन होते ही आपको आपका फॉर्म मिलेगा। यहाँ फॉर्म में मांगे गए सभी जरूरी जानकारी को भर लें। फिर मांगे गए सभी जरूरी दस्तावेजों को अपलोड कर दे। उसके बाद आवेदन शुल्क का भुगतान करें। फिर अपने आवेदन को सबमिट कर दे और आखिरी में इसके एक छाया प्रति को अपने पास जरूर रख लें, क्योंकि हो सकता है ये आगे भविष्य में काम आए। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।